हेलो गाईज मैं हूँ आमेत और आप देखें ब्लिडिक्स वैजी काईज होली के उपर काफी लोग स्मॉक बंस का भी यूज करते हैं काफी फंक्शन्स में भी यूज होता है और कुल मिलाकर यह जो है कुछ इस तरीके का होता है इसके अंदर से कलरफुल धुआ निकलता है मैंने सुचे कि क्यो ना इसको खोल करके देखें कि स्मॉक बंस के अंदर क्या चीज होती है कि इस तरीके देखने वाले हैं फट आप जे शुरू करते हैं तो यहां पर है हमारा स्मॉक बंस और इसके उपर जो है वोईलेट लिखा हुआ यानि कि वोईलेट कलर का है बैंग नी रंग जो होता है वो इसके अंदर से धुआ निकलता है और अगर इस पैकेज की बात करें तो इसके उपर रेंबो फोक करके कुछ लिखा हुआ है यहां पर लिखा हुआ है स्मॉक बगेरा तो इसको खोलने के लिए सबसे पहले तो इसका उपर का रैपर है यह हट जाएगा कागज काई है कुछ जादा है नहीं यहां पर और इन् मुझे नहीं पता कि इस पटाके के अलावा भी इसके अंदर कुछ है या नहीं तो शायद इस तरीके से पटाका बाहर भी आ सकता है और बिलकुल आप दिखिए ये जो शोटा पटाका है वो बाहर आ गया है और अब इसके अंदर सिरफ मिट्टी बची है और ये एकदम खाली है आपको दिखाता हूँ यहां पर अगर आप देखोगे तो आप देख सकते इसके आर पार आपको जो है दिखेगा और ये जो छोटी वाले चीज़ है तो एक बाद में समझ में नहीं आई कि जब इनको यही देना था तो इतने बड़े डब्बे में क्यो दिया उची दुकान तीका पकवान इसको भोलते हैं भया चायदा ना तो इसको भी खोलते है और यहां पर स्मोक बोम खुल गया है कुछ इस तरीके का पाउडर है इसके अंदर मुझे नहीं पता इसको हाथ में लेना चाहिए यह नहीं लेकिन आपको दिखाने के लिए मैं ऐसा यहां पर कर रहा हूं और इसके अंदर एक हल्का सा टिंट है वाइलेट कलर का और बाकी सरी के पाउडर है यहां पर ही है और एक फ्यूज के अलावा कुछ नहीं है फ्यूल यहां पर बाहरा जाएगा तो भाई यह होता है एक स्मोक बोम के अंदर वीडियो अच्छी लगी तो गाइस आज के लिए इस वीडियों बसित नहीं वीडियो अच्छी लगे तो लाइक का बटन ज़रू से दबा दीजिए शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों और परिवार वालों के साथ में सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को वह भी कर लीजिए तो चलिए फिर मिलता के ल पिर ज अईव्यों है झालarde किज वीडियो है